दोस्तों आप भी जाते हो जब yono login करने तो आपका भी लॉगिन नहीं होता, आपके मोबाइल नंबर पे OTP नहीं आता है, जैसा कि अभी देख सकते हो। तो जब आप रिसेंट OTP पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे बताता है कि आपका user id और password दोनों गलत है, ठीक है। यहाँ पे बोलता है सही डालने के लिए, लेकिन आप सही डाल रहे हो, आपको लग रहा है कि मैं जो डाल रहा हूँ बिल्कुल सही है, password भी सही है, username भी सही है। तो दोस्तों ये login क्यों नहीं होता है और मैं आपको login करके सक्सेसफुल इस वीडियो में दिखाऊंगा। आपको इस तरीके का वीडियो कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। तो वीडियो को पूरी कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। तो देखिए हम ओके करके यहाँ से बैक कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आप लोग को गूगल ओपन करना है। देखिए आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे लेकिन login नहीं कर पा रहे होंगे। इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से आप कर पाएंगे बिना ब्रांच गए। तो दोस्तों आपको गूगल ओपन करना है एंड इसके बाद यहाँ पे सर्च करना है online S B I dot com, ठीक है। इसको जैसे आप सर्च कर लेंगे तो देखिए इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे login का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इस login पे क्लिक कर देना है। अब इस पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जिससे कि आप लोग को दिखे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कंटिन्यू टू login का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, मैं इसको यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको इस कंटिन्यू टू login पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आपको username password बोल रहा है डालने के लिए, लेकिन आपको तो जो username डाल रहे हो password डाल रहे हो वो गलत बता रहा है। तो दोस्तों देखिए इस वाले बटन पर हमको क्लिक करना है जहाँ पे लिखा है फॉरगेट username और login password, तो इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आप लोग के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। और दोस्तों ये चीज़ आपको बहुत लोगों ने बताया है, लेकिन इसके आगे का जो प्रोसेस है वो कोई नहीं दिखाता है और हम आपको इस वीडियो में login करके भी दिखाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को देखिए सबसे पहले आपको अपनी password को फॉरगेट करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, या फिर अगर आपको अपनी username फॉरगेट करना है, मतलब दोनों आप फॉरगेट कर लीजिएगा, क्योंकि आप दोनों में से कुछ ना कुछ ज़रूर गलत कर रहे हैं तभी आपका यहाँ पे जो है OTP नहीं आ रहा है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि 24 घंटे के अंदर आप 3 बार ही रिसेंट OTP कर सकते हैं, ठीक है, नहीं तो फिर से आप, आपको 24 घंटे वेट करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले आप इन दोनों को फॉर्मेट कर, फॉरगेट कर लीजिएगा, अपनी login password और username दोनों को। तो देखिए यहाँ पे आप एरो पे क्लिक करेंगे तो इस पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेगा, forget my login password, forget username. तो दोस्तों आपको username पहले फॉरगेट कर लेना है, क्योंकि दोनों आप जरूर गलत डाल रहे होंगे, ठीक है। तो दोनों को आप देख लीजिएगा आपका क्या लग जा रहा है। तो इसके लिए सिलेक्ट करने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपसे कुछ डिटेल्स मांगेगा, ठीक है। हम इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको CIF number डालने को बोल रहे हैं जो कि आपके पासबुक पे दिया रहता है, या फिर आप अपनी ब्रांच से पता कर सकते हैं अपनी CIF number, उसको डालकर यहाँ पे अपनी कंट्री को सिलेक्ट करेंगे।
एंड इसके बाद आपको अपनी रजिस्टर मोबाइल नंबर को यहाँ पे डालना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा आपको दिख रहा है इस बॉक्स में आप डाल देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मैं समझा दे रहा हूँ, यहाँ पे आपका कैप्चा डलेगा, ठीक है, इसमें मोबाइल नंबर डलेगा, यहाँ पे आपका कंट्री सेलेक्ट होगा, जैसे हम लोग इंडिया से हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका सी I F number रहेगा, ठीक है। इसको डालकर आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब जैसे आप इसको सबमिट करेंगे तो आपका जो भी पहले username होगा वो आपको दिख जाएगा, एकदम करेक्ट दिखेगा, आप उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। बहुत आसानी से आप इसको देख लेंगे। इसके बाद हम एक बार बैक कर लेते हैं। अब आप अपनी password को पहले चेक कीजिएगा। तो देखिए password को चेक करने के लिए फिर से आपको देखिए शुरू से मैं आपको करके बता दे रहा हूँ, मैं यहाँ से बैक आता हूँ। जब देखिए online S B I dot com आएंगे, खोलेंगे तो इस तरीके से आपके सामने ओपन होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। फिर से मैं आपको स्टार्टिंग से बता दे रहा हूँ, इस पर क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पे देखिए कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे कंटिन्यू है, इस पर क्लिक कर देने के बाद अब देखिए फिर से इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको फॉरगेट यूजर और लॉगिन password पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपनी password को फॉरगेट करना है। तो देखिए यहाँ पे सिलेक्ट है, ठीक है। अगर सिलेक्ट नहीं होगा तो इस पर क्लिक करके सबसे ऊपर वाले को सिलेक्ट कीजिएगा, जिसमें लिखा रहेगा फॉरगेट माई login password. इसको सिलेक्ट कर देने के बाद अब यहाँ पे नेक्स्ट कीजिएगा। तो यहाँ पे आपसे कुछ डिटेल्स मांगेगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले username, तो आपका तो username पता हो गया रहेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि username कैसे पता करना है, तो उस तरीके से username पता कर लीजिएगा। username पता हो जाने के बाद आप अपनी अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे कंट्री डाल दीजिएगा, ठीक है, जैसे कि इंडिया। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालिएगा, जैसे कि पहले डेट यानी दिनांक, फिर मंथ और इसके बाद ईयर। डी डी का मतलब होता है डेट, एम का मतलब होता है एम एम का मतलब होता है मंथ और वाई आई का मतलब होता है ईयर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपका जो कैप्चा दिख रहा है इस कैप्चा को इस बॉक्स में डालेंगे, देन सबमिट कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि मैं सारी डिटेल्स को डाल दिया हूँ एंड इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है इस कैप्चा को इस बॉक्स में डाल देना है। तो चलिए हम इस कैप्चा को आपके सामने लाइव डाल देता हूँ। तो यहाँ पे कैप्चा सी डी और फिर है सी और इसके बाद टू और सी, ठीक है, ये सारे कैपिटल में है। तो देखिए हमने यहाँ पे कैप्चा को डाल दिया। इसके बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। अब मैं सबमिट बटन पे जैसे क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पे आपके सामने एक OTP आएगा आपके मोबाइल नंबर पे। देखिए यहाँ पे आ चुका है, तो हम इसको कॉपी कर लेंगे एंड इसके बाद इस बॉक्स में इस OTP को डाल देना है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपका सब कंफर्म का ऑप्शन दिखेगा, इस पे कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपके password को फॉरवर्ड करने के लिए कुछ डिटेल्स देने पड़ेंगे, जैसे कि एटीएम का डिटेल्स या फिर अपनी प्रोफाइल password, या फिर आप चाहें तो ब्रांच जाकर एक्टिवेशन कोड के द्वारा इसको एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको तुरंत अभी करके दिखाने वाला हूँ, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे यूजिंग एटीएम कार्ड पे सिलेक्ट करेंगे। आप लोग के पास एटीएम कार्ड जरूर होगा। इसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है और इस, इस पे क्लिक कर देने के बाद अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपकी एटीएम कार्ड की डिटेल्स आ जाएंगी। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है अकाउंट नंबर दिख रहा है, तो मैं इसको टिक करके यहाँ पे कंफर्म कर दूंगा। इस पे कर देने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे देखिए आपके एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट मांगेगा, ठीक है, आपकी पिन मांगेगा जिससे आप एटीएम से पैसा निकालते हैं। इसके बाद होल्डर नेम, ठीक है, और इसके नीचे यहाँ पे जो कि आपका कैप्चा दिख रहा है उसको इसमें डाल देना है। चलिए हम इसको भी डाल देते हैं। इसके बाद मैं आगे की प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं अपनी अकाउंट का होल्डर नेम डाल दिया एंड इसके बाद एक्सपायरी डेट अपनी एटीएम का डाला हूँ और अपनी एटीएम का पिन डाला हूँ जिस पिन से हम लोग एटीएम से पैसे निकालते हैं। एंड इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है इसको यहाँ पे हम लोग को टेक्स्ट में फिल कर देना है। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है थ्री सिक्स जीरो और सी और इसके बाद जीरो। चलिए यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया। इसके बाद अब यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अब आपका एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाएगा, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। और आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, ऑटोमेटिक ये वाली पेज रिफ्रेश हो जाएंगे, आपको बैक भी नहीं करना है, नहीं आपको इसको कुछ भी करना है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा ऑटोमेटिक यहाँ से ये वाली पेज रिफ्रेश होगी। तो देखिए यहाँ पे रिफ्रेश हो चुका है, बिना कुछ किए, हमने यहाँ पे कुछ नहीं किया। इसके बाद अब यहाँ पे देखिए आपको न्यू password क्रिएट करने का ऑप्शन आ रहा है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं इंटर न्यू password, यहाँ पे फिर उसको कंफर्म password, यहाँ पे पहले password डालेंगे फिर यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। तो अब मैं आपको बता दूं कि काफ़ी लोगों को password सेट करने में भी दिक्कत आती है, तो password आप किस तरीके से सेट करेंगे, जैसे कि आप अपना यहाँ पे एट द रेट डालेंगे, इसके बाद आपका जो भी नाम है उसको डालेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको कुछ भी नंबर डाल देना, जैसे कि सेवन एट नाइन, इस तरीके से आपको कुछ password सेट करने हैं। इसके बाद password को डाल देने के बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे और सबमिट पे क्लिक कर देने के बाद अब इसके बाद आपका जो है password रीसेट हो जाएगा। अब जब लॉगिन करेंगे तो आसानी से लॉगिन हो जाएगा। चलिए हम लॉगिन करके भी दिखा देते हैं, ठीक है। तो मैं पहले से password को रीसेट करके रखा हूँ। अब मैं अपनी योनो को ओपन करता हूँ और इसके बाद मैं आप लोगों को लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं अपनी योनो को ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने पे रजिस्टर नाउ पे मैं क्लिक करूँगा एंड इसके बाद सिम वन मेरा है तो मैं इसको सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर दूंगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ टाइमर चलता है, तो यहाँ से तिरपन सेकंड तक आते आते आपका जो है यहाँ पे लॉगिन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अब प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, प्रोसीड पे क्लिक करना है और यहाँ पे अब अपनी username और password डालना है। जो अभी अपने username देखा था उसको डालना है और जो अभी आपने password बनाया उसको डालना है। तो चलिए हम यहाँ से अपनी username और password को डालता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैं username और password डाल दिया एंड इसके बाद नीचे आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। अब इस जैसे सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे तो दोस्तों अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे OTP आ जाएगा और आप उस OTP को यहाँ पे डालेंगे। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मेरे OTP आ चुके हैं, हम इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे इंटर OTP पे डाल देंगे और इसके बाद नीचे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरीके से आया। अब यहाँ पे नीचे फिर से नेक्स्ट कर देंगे और नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको अपनी एम पिन को सेट करना होता है। चलिए हम यहाँ से अपनी एम पिन को डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी एम पिन को डाल दिया है एंड इसके बाद नीचे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि congratulation you have successfully registered और यहाँ पे मेरा योनो यहाँ पे सक्सेसफुल लॉगिन हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोग अपनी यूज़र नेम को भी फाइंड कर सकते हो अगर आप भूल गए हो तो, या फिर अपनी पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हो और इसके बाद इसमें आसानी से लॉगिन कर सकते हो। अगर इसके बाद भी आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग को बता दूंगा कि कौन सी आपकी प्रॉब्लम आ रही है और आपकी प्रॉब्लम कैसे ठीक होगी। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।